दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। दोस्तों आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि एक्सेल से डेटा को किसी टेक्स्ट फाइल में कैसे ट्रांसफ़र किया जाता है, वो भी ऑटोमेटिकली। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर कुछ बिल डिटेल्स हैं इस वर्कशीट में, और इस बिल के जो प्रोडक्ट्स डिटेल्स हैं वो दूसरे शीट पर हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए, एक नंबर बिल के प्रोडक्ट डिटेल्स ये हैं, दो नंबर बिल के प्रोडक्ट डिटेल्स ये हैं, तीन नंबर के प्रोडक्ट डिटेल्स ये हैं, और इसी तरह से जितने भी यहाँ पर बिल बिल डिटेल्स दिए हुए हैं पहले वर्कशीट पर, उस सभी के प्रोडक्ट डिटेल्स दूसरे वर्कशीट पर हैं। मैं ये चाहता हूँ कि एक बटन पर क्लिक करूँ और इन सभी बिल्स के बिल डिटेल सहित और प्रोडक्ट डिटेल सहित सारे बिल्स एक एक टेक्स्ट फाइल्स में ट्रांसफ़र हो जाएं और एक निश्चित फॉर्मेट में हमको एक टेक्स्ट फाइल के रूप में हमें वो बिल्स प्राप्त हों। तो ये कैसे होता है वो मैं आपको शो करके पहले दिखाता हूँ। तो जैसे ही मैं इस बटन पर क्लिक करूँगा जिसका नाम है print bill on text file, इस बटन पर क्लिक करते ही ये सारे बिल्स एक बिल फोल्डर पर जा करके स्टोर हो जाएंगे। यहाँ पर मैं आपको शो करके दिखाता हूँ, ये मेरा बिल फोल्डर है। अभी ये फोल्डर पूरी तरह से खाली है। जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा ये सारे बिल्स टेक्स्ट फाइल में जा करके उसमें स्टोर हो जाएंगे। तो मैं ये क्लिक करता हूँ यहाँ पर, ये देखिए एक क्लिक पर सारे बिल्स टेक्स्ट फाइल्स में जा करके यहाँ पर स्टोर हो गए। मैं आपको ये टेक्स्ट फाइल्स ओपन करके दिखाता हूँ। जैसे ये पहला हमारा टेक्स्ट फाइल है, पहला बिल, ये देखिए यहाँ पर ये कंपनी का नाम आ गया, ये बिल नंबर, बिल डेट्स और ये कस्टमर का नाम, एड्रेस, कॉन्टैक्ट नंबर, और यहाँ से ये bill details, sorry product details और ये टोटल अमाउंट। इस फॉर्मेट में ये सारे बिल्स आपको यहाँ पर टेक्स्ट फाइल में दिखाई पड़ेंगे। ये देखिए ये दूसरा बिल है और इसी तरह से ये तीसरा बिल है। इस तरह से आप देख सकते हैं एक बहुत ही सुंदर खूबसूरत फॉर्मेट में टेक्स्ट फाइल में जाकर के ये सारे बिल्स, ये सारे डेटा स्टोर हो चुके हैं। तो ये कैसे होता है, इसके पीछे कौन सा कोड काम कर रहा है, ये जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो में एंड तक। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ एंड तक।
तो चलिए मैं ले चलता हूँ आपको कोड विंडो पर। ये मैंने कोड विंडो ओपन किया, यहाँ पर एक मॉड्यूल वन मैंने बनाया हुआ है और इस मॉड्यूल वन में एक सबरूटीन मैंने बनाया हुआ है जिसका नाम है print bill on text file. इसकी कोडिंग मैं आपको one by one line wise आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ये मेरा वेरिएबल डिक्लेरेशन है, जितने वेरिएबल्स की मुझे इस सब रूटीन में ज़रूरत है वो सारे वेरिएबल्स मैंने यहाँ पर डिक्लेयर कर लिए हैं। ठीक है, ये जो दो लाइंस हैं, इन दो लाइंस के ज़रिए मैंने क्या किया है, जो मेरा वर्कशीट वेरिएबल है उस वेरिएबल में दो वर्कशीट्स को मैंने स्टोर किया हुआ है। पहला मेरा वर्कशीट है बिल डिटेल्स, जिसमें बिल के डिटेल्स हैं जो मैंने आपको शो किया, उसको मैंने इस वेरिएबल में बी डब्ल्यू एस में मैंने स्टोर कराया। ठीक है, दूसरा जो वर्कशीट है जिसमें प्रोडक्ट्स के डिटेल्स हैं, उस प्रोडक्ट डिटेल्स वर्कशीट को मैंने P W S worksheet variable पर स्टोर कराया। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर देखिए एक वेरिएबल है कंपनी नेम, इसमें मैंने कंपनी का नाम स्टोर करवाया। जो भी आपकी कंपनी का नाम है, जो आप कंपनी नेम में प्रिंट करना चाहते हैं, आप यहाँ पर वो नाम लिख सकते हैं। ठीक है, ये जो दो लाइंस हैं, इन दो लाइंस के जरिए मैंने दोनों वर्कशीट के कॉलम ए के जो लास्ट रो है उसको निकाल करके अलग-अलग वेरिएबल्स में स्टोर कराए हैं। जैसे कि यहाँ पर देखिए मेरा जो पहला वर्कशीट है इसका है बिल डिटेल्स नाम, उसके जो कॉलम ए में जो लास्ट रो है, मैक्सिमम रो है, उसको मैंने इस वेरिएबल में स्टोर किया जिसका नाम है बी टी रो। और मेरा जो दूसरा वर्कशीट है जिसका नाम है प्रोडक्ट डिटेल्स, उसके कॉलम ए के लास्ट रो को मैंने इस वेरिएबल में स्टोर कराया है। इसके बाद यहाँ पर एक कंडीशन है जिसके द्वारा मैंने चेक किया हुआ है कि इफ बी टी ओ, यानी कि जो फर्स्ट हमारा वर्कशीट है बिल डिटेल्स, उसका जो टोटल रो है कॉलम ए पर, वो यदि दो से नीचे है, दो से कम है, यानी कि वहाँ पर कोई रिकॉर्ड नहीं है, तो यहाँ पर एक मैसेज मिलेगा यूज़र को, देयर इज़ नो बिल, और ये एग्जिट सब हो जाएगा, यानी सब रूटीन से बाहर हो जाएगा, प्रोग्राम आगे नहीं बढ़ेगा। इसके बाद मैंने एक फॉर लूप चलाया है। ये फॉर लूप क्यों चलाया है, क्योंकि हमको देखिए यहाँ पर जो हमारा बिल डिटेल्स है, बिल डिटेल्स में हमको यहाँ से एक नंबर बिल से हमको ग्यारह नंबर, या ये ग्यारह हो सकता है, ग्यारह सौ हो सकता है, ग्यारह हज़ार हो सकता है, तो यहाँ से जो लास्ट रो है वहाँ तक हमको चलना है। उसके लिए हमने फॉर लूप यहाँ पर चलाया हुआ है।
फॉर बी सी रो यानी कि current row equal to two, दो नंबर रो से स्टार्ट करेगा और लास्ट रो तक चलेगा, ठीक है। अब लूप में ये जो है हमने क्या किया हुआ है, तो एक एक रो के जो बिल डिटेल्स हैं उसको हमने वेरिएबल्स पे लाया हुआ है। जैसे ये अलग-अलग जो कॉलम्स हैं, अलग-अलग फील्ड्स हैं, उनके जो डेटा है, जैसे कि यहाँ पर बिल नंबर एक, बिल डेट, ये डेट हो गया, कस्टमर नेम पर ये नाम हो गया, एड्रेस पर ये एड्रेस हो गया, कॉन्टैक्ट नंबर पर ये कॉन्टैक्ट नंबर हो गया। तो ऐसे रो बाई रो हमको क्या करना है, वेरिएबल्स पर इनको स्टोर कराना है। जैसे कि बिल नंबर कौन से वेरिएबल पे स्टोर होगा, तो बिल नंबर वेरिएबल पे स्टोर होगा, और कौन से कॉलम से होगा, तो कॉलम ए से होगा। Bill detail bill date, sorry bill date पर स्टोर होगा, और ये कॉलम बी से होगा। ये कस्टमर नेम तो सी नेम वेरिएबल पर स्टोर होगा कॉलम सी से, एड्रेस वेरिएबल पर कॉलम डी, कॉन्टैक्ट वेरिएबल पर कॉलम ई। इस तरह से वो सारे फील्ड्स अलग-अलग वेरिएबल्स पर हमने स्टोर करा लिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए टीएक्सटी फाइल, इसमें हमको जो हमारे फाइल्स का नाम है उनको स्टोर करानी है। जैसे कि फाइल का नाम क्या होगा, तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले पाथ दिया हुआ है। पाथ क्या होगा, तो इस वर्कबुक का पाथ होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए बिल नाम का फोल्डर है, ये वर्कशीट जिस फोल्डर पर होगा उसी पर एक बिल नाम का भी फोल्डर हमको बना के रखना पड़ेगा, ठीक है। और वहाँ पर देखिए उसके बाद ये बिल नंबर, ये जो हमने बिल नंबर यहाँ पर निकाला, बिल नंबर इस वेरिएबल पे जो स्टोर कराया कॉलम में इसे, वही चीज़ फाइल के नाम में हमको लेना है। तो बिल नंबर और उसके बाद एक डैश लगानी है, और डैश लगाने के बाद कस्टमर का नाम हमको प्रिंट कराना है उस पर, और यहाँ पर डॉट टी एक्स टी। तो ये हो गया टेक्स्ट फाइल का नाम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए file number equal to file free, sorry free file, ठीक है। यहाँ पर फाइल नंबर एक इंटीजर वेरिएबल है, इस इंटीजर वेरिएबल पे हमको क्या स्टोर करना है, तो ये एक फंक्शन है फ्री फाइल। ये क्या करता है, जो भी नंबर फ्री है, जो फ्री नंबर अवेलेबल नंबर है, यूनिक नंबर, फाइल को ओपन करने के लिए वो नंबर, वो इंटीजर नंबर हमको यहाँ पर इंटीजर वेरिएबल में रिटर्न करता है, ठीक है। उसके बाद ये हमको एक फाइल नंबर मिल गया। इस फाइल नंबर पे हमको अपनी फाइल को ओपन करनी है। कौन सी फाइल को, टेक्स्ट फाइल को। जो ये टेक्स्ट फाइल हमने यहाँ पर जो नाम बनाया है उसी नाम से हमको एक नया टेक्स्ट फाइल ओपन करनी है। टेक्स्ट फाइल ओपन करने के लिए ओपन कमांड है, यहाँ पर हम उस फाइल का नाम देंगे जिस नाम से हम नया फाइल ओपन करना चाहते हैं। फॉर कीवर्ड है और यहाँ पर आउटपुट एक कीवर्ड है। नया फाइल जब भी हम बनाना चाहते हैं टेक्स्ट फाइल तो हम यहाँ पर आउटपुट लिखेंगे। एज एक कीवर्ड है और यहाँ पर फाइल नंबर, जो फाइल नंबर हमने यहाँ पर फ्री फाइल फंक्शन से जो रिटर्न हमको मिला है उसी फाइल नंबर से हमको एक नई फाइल ओपन करनी है। कौन से नाम से? इस नाम से, ठीक है। इसके बाद हमको अपना जो वेरिएबल्स जो हमने यहाँ पे जो हमारे वर्कशीट से हमने यहाँ पर स्टोर कराए हैं वेरिएबल्स पे, उनको प्रिंट कराना है टेक्स्ट फाइल में। टेक्स्ट फाइल हमारा ओपन हो गया ये ओपन कमांड से, ठीक है, नया टेक्स्ट फाइल। अब उसमें हमको वेरिएबल्स को प्रिंट कराना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक टेक्स्ट वेरिएबल में हम जिसको प्रिंट कराना है उसको यहाँ पर जो है स्टोर करा देंगे टेक्स्ट वेरिएबल में। उसके बाद इस टेक्स्ट वेरिएबल को हम क्या करेंगे, अपने फाइल में प्रिंट कराएंगे। तो देखिए यहाँ पर टेक्स्ट इक्वल टू, यहाँ पर सबसे पहले मैंने क्या किया हुआ है, स्पेस लिया हुआ है, ठीक है। कितना स्पेस लिया हुआ है, 40। ये स्पेस फंक्शन है एक्सेल का, VBA dot space। ये क्या करता है, ब्लैंक स्पेस प्रिंट कराता है। ब्रैकेट में आप जितना नंबर देंगे उतना स्पेस, ब्लैंक स्पेस वो प्रिंट करा देगा। तो पहले 40 ब्लैंक स्पेस प्रिंट करेगा और उसके साथ में कंपनी नेम को प्रिंट करा देगा और इस टेक्स्ट वेरिएबल में उसको स्टोर करा देगा। और इस टेक्स्ट वेरिएबल को हम क्या करेंगे, फाइल में प्रिंट कराएंगे। फाइल में किसी भी टेक्स्ट को प्रिंट कराने के लिए कमांड है प्रिंट कमांड, और उस फाइल का नंबर जिस नंबर पर आपने फाइल ओपन कर रखी है, और कॉमा लगाएंगे। कॉमा के बाद उस वेरिएबल का नाम लिखेंगे, उस टेक्स्ट वेरिएबल का नाम लिखेंगे जिसके डेटा को आपको फाइल में प्रिंट करानी है। तो हमारा जो टेक्स्ट वेरिएबल है उसका नाम है टेक्स्ट। तो यहाँ पर हमने टेक्स्ट को प्रिंट करा दिया, ठीक है। मैं आपको वन बाय वन कैसे इसका आउटपुट आ रहा है उसको आपको शो करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं एक गो टू कमांड लगा देता हूँ और इसको एक लेबल पर हम यहाँ से ट्रांसफ़र करा देते हैं, ठीक है। और लास्ट में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक लेबल बना देता हूँ। ये लेबल मैंने बना रखा है, इसको मैं अनकमेंट कर देता हूँ इस तरह से। तो वहाँ से सीधा यहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाएगा, फाइल को क्लोज करेगा और एक मैसेज हमको यहाँ पर दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पर वापस चलते हैं और देखते हैं इसका आउटपुट क्या होता है, ठीक है। तो एक एक लाइन का जो आउटपुट है आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इस आ, फाइल्स को मैं पहले डिलीट कर देता हूँ। अब यहाँ पर सिर्फ एक फाइल ही ओपन होगी, ठीक है। तो यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए एक फाइल यहाँ पर क्रिएट हो गई है और इसका आउटपुट हम देखते हैं क्या है आउटपुट।
ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने सिर्फ अभी कंपनी का नाम प्रिंट कराया, ठीक है। अब एक एक चीज़ हमको यहाँ पर देख, देखते चलना है, एक एक लाइन, ठीक है। तो यहाँ पर कंपनी का नाम प्रिंट हो गया। अब इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ और इस लाइन को समझते हैं। ये लाइन क्या करता है, तो ये लाइन कंपनी के नाम के नीचे एक लाइन बनाता है, डबल लाइन, ठीक है। तो उसको कैसे बनाया है मैंने, तो टीएक्सटी इक्वल टू, यहाँ पर देखिए मैंने एक रिप्लेस फंक्शन यूज किया हुआ है। ये रिप्लेस फंक्शन क्या करता है, तो ये एक ट्रिक्स है दरअसल, जो स्पेस प्रिंट करेंगे स्पेस फंक्शन के द्वारा, उस स्पेस को वो इक्वल के साइन से रिप्लेस कर देगा। तो हमको सबसे पहले कितना, आ, स्पेस प्रिंट कराना है, तो यहाँ पर मैंने देखिए स्पेस फंक्शन में यूज़ किया है 20 प्लस यहाँ पर मैंने जो कंपनी का जो नाम है उसका जो विड्थ है, उसका जो लेंथ है, ठीक है, उतना, तो 20 में जो कंपनी का जो लेंथ है उतना जुड़ जाएगा, डिवाइडेड बाय 2 यानी उसका आधा, कंपनी के नाम का आधा इसमें जुड़ जाएगा, और उसके बाद फिर से 20, तो ये जो है इतना स्पेस प्रिंट करेगा और उस स्पेस को रिप्लेस कर देगा किससे, इक्वल के साइन से। तो इक्वल का साइन हमको यहाँ पर प्रिंट मिल जाएगा, ठीक है। और उसके विड्थ को, इस टेक्स्ट के विड्थ को मैंने क्या किया है, एक वेरिएबल में स्टोर कराया है, वो बाद में काम आएगा, ठीक है। तो और उसके बाद यहाँ पर देखिए जो हमारा टीएक्सटी वेरिएबल है उसको मैंने प्रिंट करा दिया प्रिंट कमांड के थ्रू, है ना, प्रिंट कमांड, ये फाइल नंबर और ये टीएक्सटी वेरिएबल। और उसके बाद प्रिंट कराने के बाद मैंने क्या किया हुआ है, एक लाइन वहां पर प्रिंट कराया है। ये क्या करता है, V B C R L F, ये एक पैराग्राफ प्रिंट करता है, ब्लैंक पैराग्राफ प्रिंट करता है। तो एक लाइन खींचेगा, डबल लाइन, और उसके बाद एक नया पैराग्राफ वहां पर बनाएगा, लाइन को नीचे ले आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको आउटपुट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर गो टू कमांड लगा दिया और वापस मैं आपको यहाँ पर ये जो है प्रिंट करके दिखाता हूँ। ये देखिए, तो इसका आउटपुट देख लीजिएगा, इसका आउटपुट मिलेगा आपको इस तरह से। देखिए ये जो लाइन है, ये लाइन, ठीक है, कंपनी नाम, उसके नीचे एक लाइन। तो ये लाइन वाइज मैं आपको आउटपुट भी दिखाते जा रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए।
ओके, नेक्स्ट लाइन है हमारा ये लाइन। ये लाइन क्या करेगा, ये लाइन बिल नंबर और बिल डेट को प्रिंट करेगा टीएक्सटी फाइल में। तो टीएक्सटी इक्वल टू ये बिल नंबर, ये हमने यहाँ पर लेबल दिया और जो भी हमारा बिल नंबर होगा बिल नंबर वेरिएबल पर उसको प्रिंट करेगा और एक स्पेस प्रिंट करेगा 55 ब्लैंक स्पेस प्रिंट करेगा, फिर ये लेबल देगा और बिल डिटेल्स, बिल डेट्स को प्रिंट करेगा और इस वेरिएबल को, टीएक्सटी वेरिएबल को फाइल में प्रिंट करा देगा। अब ये गो टू कमांड मैं यहाँ से उठा करके इसके बाद यहाँ पर ले आता हूँ ताकि उसको प्रिंट करे, ठीक है। और इसके बाद देखते हैं इसका आउटपुट क्या होता है। इसका आउटपुट आप देखिएगा, ये यहाँ से टेक्स्ट फाइल को ओपन करते हैं, ये देखिएगा, ये देखिए, तो ये बिल नंबर और ये बिल डेट इस तरह से प्रिंट किया। बिल नंबर के पहले देखिए यहाँ पर एक ब्लैंक पैराग्राफ हमने प्रिंट करवाया था तो ऊपर एक ब्लैंक पैराग्राफ मिल गया है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट लाइन हम देखते हैं, नेक्स्ट लाइन क्या है। तो ये गो टू कमांड मैं यहाँ से हटा देता हूँ। अब ये नेक्स्ट लाइन पे आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए अब मैंने क्या किया हुआ है, कस्टमर नेम, एड्रेस, कॉन्टैक्ट और उसके बाद नीचे एक लाइन और प्रिंट कराया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए टेक्स्ट इक्वल टू ये कस्टमर नेम, लेबल दिया, उसके बाद सी नेम वेरिएबल को प्रिंट कराया, फिर यहाँ पर एक नया पैराग्राफ यानी लाइन को नीचे ले आए हम, नीचे लाइन में एड्रेस लेबल प्रिंट कराया, एड्रेस वेरिएबल को प्रिंट कराया, फिर यहाँ पर एक नया लाइन दिया और उसके बाद ये कॉन्टैक्ट लेबल प्रिंट कराया, कॉन्टैक्ट वेरिएबल को प्रिंट कराया और उसके बाद एक नया लाइन यहाँ पर प्रिंट कराया, दो नया लाइन प्रिंट कराया और उसके बाद यहाँ पर मैंने क्या करवाया, एक लाइन, डबल लाइन फिर से खींचा। कितना लाइन, तो यहाँ पर देखिए जो विड्थ हमने निकाला हुआ था, जो ऊपर में विड्थ निकाला हुआ था, जितना विड्थ है, यानी पहला जो लाइन हमने खींचा था जितने विड्थ का, उतने ही विड्थ का एक और लाइन यहाँ पर खींचते हैं और उसके बाद ये टेक्स्ट वेरिएबल को फाइल पर प्रिंट करा देते हैं, ठीक है। यहाँ पर गो टू कमांड यहाँ पर फिर से यूज करते हैं गो टू कमांड को इस तरह से और इसका आउटपुट देखते हैं। वर्कशीट पर जाता हूँ और देखिए यहाँ पर बटन क्लिक करता हूँ, ये फाइल तैयार हो गई। इसका आउटपुट देखते हैं कैसा है। ये देखिए यहाँ से bill number one, bill date और कस्टमर नेम, एड्रेस और कॉन्टैक्ट, और यहाँ पर ये देखिए ये जो लाइन मैंने खींचा हुआ है, ये लाइन उतने ही विड्थ का है जितना लाइन मेरा पहला, जितना विड्थ का मेरा पहला लाइन है, ठीक है। ओके, इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट लाइन में क्या है। गो टू कमांड यहाँ से फिर से हटा देते हैं, यहाँ से हटा दिया मैंने गो टू कमांड। अब यहाँ पर देखिए इस लाइन से क्या हो रहा है, तो एस नंबर यानी सीरियल नंबर एक लेबल प्रिंट करेगा और एक टैब प्रिंट करेगा। ये देखिए V B A dot V B tab, एक टैब प्रिंट करता है वहाँ पर, और यहाँ पर प्रोडक्ट नेम दूसरा लेबल हमने दिया, फिर एक टैब प्रिंट करेगा, उसके बाद क्वांटिटी क्यू टी वाई एक लेबल प्रिंट करेगा, और उसके बाद फिर से एक टैब, फिर उसके बाद रेट लेबल, फिर से एक टैब, और उसके बाद अमाउंट, ठीक है, और उसके बाद एक ब्लैंक पैराग्राफ यानी लाइन को नीचे ले आएगा, और उसके बाद जितना विड्थ का हमारा लाइन है उतना बड़ी लाइन, उतने विड्थ की एक और लाइन यहाँ पर प्रिंट करेगा। और ये जो टेक्स्ट वेरिएबल, ये जो हमने यहाँ पर ये डेटा प्रिंट कराया, उस टेक्स्ट वेरिएबल को फाइल में प्रिंट करवाया, और यहाँ से मैं आपको आउटपुट दिखाता हूँ। गो टू कमांड यहाँ पर ले आया और उसके बाद आउटपुट देखिएगा, ये फाइल क्रिएट हो गई। अब इसका आउटपुट मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, तो ये जो लेबल्स है प्रोडक्ट्स के लिए हमको लेबल की ज़रूरत पड़ेगी। सीरियल नंबर इस कॉलम में आएगा, प्रोडक्ट नेम इस कॉलम में आएगा, क्वांटिटी इस कॉलम में, रेट इस कॉलम में, अमाउंट इस कॉलम में। तो ये हमने यहाँ पर क्या बनाया, फील्ड का हेडिंग बनाया, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर एक डबल लाइन खींचा, ठीक है। चलिए अगला लाइन हम देखते हैं, अगला लाइन कोड क्या है। ये लेबल मैं यहाँ पर यहाँ से हटा देता हूँ। यहाँ पर मैंने एक कंडीशन दिया हुआ है। अब यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट्स की प्रिंटिंग शुरू हो रही है। यहाँ पर मैंने लेबल दे रखा है प्रोडक्ट प्रिंटिंग, तो प्रोडक्ट्स की प्रिंटिंग करानी है क्योंकि प्रोडक्ट्स के लिए हेडिंग हमने बना दिया। अब हेडिंग के अनुसार हमको प्रोडक्ट्स का डिटेल लाना पड़ेगा जो कि हमारे दूसरे वर्कशीट पर है। तो यहाँ पर मैंने एक कंडीशन दिया हुआ है, इफ पी टी रो, ये पी टी रो क्या है, दूसरा जो वर्कशीट है हमारा प्रोडक्ट डिटेल्स का, उसके ए कॉलम का लास्ट रो है, तो हम इसको चेक कर रहे हैं। If P T row is greater than one, यदि वो एक नंबर से ज़्यादा है उसका लास्ट रो, तो ये कंडीशन ट्रू होगा और इसके अंदर आएगा, ठीक है। तो जैसे ही प्रोडक्ट डिटेल्स पर एक नंबर रो से ज़्यादा रो होते हैं, यानी कि वहाँ पर प्रोडक्ट डिटेल है, तो जैसे ही ये कंडीशन ट्रू होगा ये कंडीशन के अंदर आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए S number equal to one, एक वेरिएबल हमने बनाया है एस नंबर इंटीजर टाइप का, उसको हमने एक असाइन कर दिया। और टोटल अमाउंट जो हम लास्ट में टोटल अमाउंट प्रिंट कर रहे हैं उसको कैलकुलेट करेंगे, तो यहाँ पर उसका जो वेरिएबल है यहाँ पर हमने क्या लिया हुआ है, total amount equal to zero starting में।
अब यहाँ पर फॉर लूप लगेगा। फॉर लूप क्यों? तो फॉर लूप हम लगाएंगे दूसरे वर्कशीट के लिए। यहाँ पर जो प्रोडक्ट डिटेल्स है तो यहाँ से देखिए, यहाँ से लूप चलेगा, कहाँ तक चलेगा? लास्ट रो तक, तक चलेगा। वो लास्ट रो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो जितना भी लास्ट रो रहेगा आखिरी रो तक वो लूप चलेगा। तो हमारा जो लास्ट रो का वेरिएबल ये है तो यहाँ तक चलेगा। यहाँ पर हमने लिया है फॉर पी सी रो, यानी प्रोडक्ट डिटेल्स का करंट रो, ये दो नंबर रो से स्टार्ट होगा और ये लास्ट रो तक चलेगा। तो ये हमारा फॉर लूप है। इसके अंदर हमने फिर से एक कंडीशन दिया। ये कंडीशन क्या चेक करेगा? तो ये चेक करेगा जो हमारा बिल नंबर है, जो हमारा बिल डिटेल्स नाम के वर्कशीट से जो हमने एक एक बिल आ, का डिटेल्स लिया हुआ है, उसका जो बिल नंबर वेरिएबल है, ये हमने बिल नंबर वेरिएबल लिया हुआ है, उसको चेक करेगा। किससे चेक करेगा? प्रोडक्ट डिटेल्स के कॉलम ए से चेक करेगा। यहाँ पर जैसे आप देख पा रहे हैं ये प्रोडक्ट डिटेल्स है, तो ये कॉलम नंबर ए, तो ए का जो बिल नंबर है, जो डेटा है, वो किसके इक्विवेलेंट होना चाहिए? इसके, ठीक है। जो हमारा बिल डिटेल्स का जो बिल नंबर है वो इक्वल होता है हमारे प्रोडक्ट डिटेल्स के बिल नंबर से। ये यहाँ पर कंडीशन दिया हुआ है। यदि ये मैच होता है बिल नंबर से तो ही ये इसके अंदर आएगा। उसके बाद क्या करेगा, जो हमारा प्रोडक्ट डिटेल्स का जो डेटा है उसको रो बाई रो उठा करके वेरिएबल्स में स्टोर करते जाएगा। जैसे कि ये कॉलम बी का जो डेटा है, प्रोडक्ट डिटेल्स के कॉलम बी का जो डेटा है वो इस वेरिएबल में आ जाएगा, जो कि हमारा प्रोडक्ट का नाम होगा, पी आर नेम वेरिएबल पे आ जाएगा। क्यू टी वाई वेरिएबल पे कॉलम सी आ जाएगा, रेट वेरिएबल पे कॉलम डी आ जाएगा और अमाउंट वेरिएबल पे हमारा कॉलम ई आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए प्रोडक्ट डिटेल्स पे ये देखिए आपको ये सारे डेटा वेरिएबल्स पे आपको यहाँ पर स्टोर करनी है, ठीक है। तो इन लाइनों से हम वो काम कर चुके, काम हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर एक और कंडीशन दिया हुआ है, यहाँ पर कंडीशन दिया हुआ है इफ प्रोडक्ट का नाम पी आर नेम, इसका जो लेंथ है वो यदि सेवन से ज़्यादा है, यदि सात से बड़ा है, तो हमको क्या करना है, सात से जितना भी ज़्यादा उसका नाम होगा उस कैरेक्टर्स को काट देना है। यानी प्रोडक्ट का नाम हमको सिर्फ सात कैरेक्टर्स का ही लेना है। तो इस कंडीशन का मतलब होता है यदि सात कैरेक्टर से ज़्यादा है तो प्रोडक्ट का नाम जो है सात कैरेक्टर, शुरू के जो सात कैरेक्टर हैं, यहाँ पर मैंने लेफ्ट फंक्शन यूज किया हुआ है। देखिए लेफ्ट फंक्शन क्या करता है, किसी भी स्ट्रिंग के लेफ्ट से कुछ कैरेक्टर्स को निकालता है। कितने कैरेक्टर्स को निकालेगा, जो नंबर आप यहाँ पर देंगे, तो सात कैरेक्टर्स को निकालेगा। शुरू के सात कैरेक्टर्स को निकाल करके प्रोडक्ट नेम वेरिएबल में वो स्टोर करा देगा, ठीक है। इसके बाद अगली लाइन देखते हैं। अगली लाइन में हमने क्या किया, फिर से टेक्स्ट वेरिएबल को हमने असाइन किया। किससे असाइन किया, यहाँ पर देखिए स्पेस थ्री, पहले स्पेस थ्री वहाँ पर प्रिंट करेगा, फिर यहाँ पर हमारा जो वेरिएबल है सीरियल नंबर उसको प्रिंट करेगा, उसके बाद एक टैब प्रिंट करेगा, उसके बाद प्रोडक्ट नेम को प्रिंट करेगा, और उसके बाद रिप्लेस फंक्शन यूज करते हैं यहाँ पर। यहाँ पर कौन सा रिप्लेस करेंगे हम, तो स्पेस टू यहाँ पर प्रिंट कराएँगे और उसको प्रिंट करा देंगे कितना, टैब से, यानी दो टैब यहाँ पर प्रिंट करेगा। सीधा सा मतलब है यहाँ से लेके यहाँ तक का जो लाइन है हमारा, इसका मतलब है कि हम दो टैब प्रिंट करेंगे, ठीक है। और इसके बाद क्वांटिटी को प्रिंट कराएँगे और उसके बाद हम फिर से एक टैब प्रिंट करेंगे, फिर रेट को प्रिंट कराएँगे, फिर से एक टैब प्रिंट करेंगे यहाँ पर, ये देखिए, और उसके बाद अमाउंट को हमने प्रिंट करा दिया। और ये सारी चीज़ें हमने एक टेक्स्ट वेरिएबल पर प्रिंट कराया और इस टेक्स्ट वेरिएबल को हमने क्या किया, फाइल पर प्रिंट करा दिया। और उसके बाद सीरियल नंबर हम इंक्रीज करेंगे क्योंकि नया सीरियल सीरियल नंबर हमको प्रिंट करानी है, और टोटल अमाउंट को कैलकुलेट करेंगे। तो total amount equal to total amount plus amount, ठीक है। इसको हमने कैलकुलेट किया और यहाँ पर एंड if लगाया और यहाँ पर लूप को क्लोज किया, ठीक है। और यहाँ पर लूप को क्लोज करने के बाद यहाँ पर चलिए यहाँ पर एक बार मैं फिर से आपको रन करके उसको दिखाता हूँ, ठीक है, कि इतने लाइंस का कोड क्या होगा उसको हम देखते हैं पहले, ठीक है। वर्कशीट पर जाते हैं और यहाँ पर मैं इसको क्लिक करता हूँ और इसका आउटपुट हम देखते हैं क्या आता है। ये देखिए यहाँ पर उसने पूरे प्रोडक्ट का डिटेल्स, हमारा जो प्रोडक्ट डिटेल्स वर्कशीट है वहाँ से उठा करके यहाँ पर प्रिंट करा दिया। चूंकि प्रोडक्ट डिटेल्स एक से अधिक होते हैं तो हमने वहाँ पर लूप यूज़ किया हुआ है, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट डिटेल्स यहाँ पर प्रिंट हो गया। अब इसके बाद एक लाइंस हमको वहाँ पर प्रिंट करानी है, तो लाइन के लिए हमने फिर से यहाँ पर वही कोडिंग इस्तेमाल करी है जो हमने लाइंस के लिए ऊपर में इस्तेमाल की हुई है। तो यहाँ पर मैं गो टू कमांड लगा देता हूँ। ये देखिए ये लाइंस हमने वहाँ पर प्रिंट कराई है और ये जो टेक्स्ट है, लाइन का जो टेक्स्ट है उसको हमने फाइल पर प्रिंट कराया और ये गो टू कमांड। इसके बाद फिर से मैं आपको आउटपुट दिखाता हूँ। तो चलिए वर्कशीट पर चलते हैं एक बार फिर से और यहाँ पर मैं प्रिंट कराता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर देखिए फिर से आउटपुट चेक करते हैं।
ये देखिए, तो ये वाली लाइन प्रोडक्ट डिटेल्स के बाद हमने प्रिंट करा दी। अब यहाँ पर सिर्फ दो चीज़ें और प्रिंट करानी है, यहाँ पर प्रिंट करानी है टोटल अमाउंट और एक लाइन, उसके बाद हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर चलते हैं फिर से, गो टू कमांड यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर टेक्स्ट वेरिएबल पे मैंने क्या करवाया है, तो यहाँ पर टोटल अमाउंट को प्रिंट करवाया है। तो टोटल अमाउंट प्रिंट कराने के पहले हमने क्या किया है, तीन टैब मैंने प्रिंट कराए हैं। तीन टैब के बाद ये मैंने प्रिंट कराया है एक लेबल, और लेबल के बाद फिर से एक टैब, और टैब के बाद ये हमारा जो टोटल अमाउंट का, यहाँ पर देखिए टोटल अमाउंट का जो वेरिएबल है जो हमने ऊपर कैलकुलेट किया उसको प्रिंट करा दिया, और उसके बाद ये टेक्स्ट को प्रिंट करा दिया मैंने फाइल पर, और उसके बाद यहाँ पर ये एक लंबी लाइन, डबल लाइन हमने टेक्स्ट वेरिएबल पर प्रिंट कराया, और इस टेक्स्ट वेरिएबल को मैंने प्रिंट कराया फाइल नंबर पर, जो हमारी टेक्स्ट फाइल है उस पर। तो यहाँ पर हमारी जो पूरी कोडिंग है कंप्लीट हो जाती है, और उसके बाद ये एंड if लगाया और ये मैंने फाइल नंबर को क्लोज कराया। ठीक है, और उसके बाद ये लूप क्लोज करा दिया यहाँ पर। अब इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। गो टू कमांड हमको अब यहाँ पर यूज़ नहीं करना है, क्योंकि यहाँ से हम पूरी फाइल्स को, जितनी फाइल्स हैं उसको प्रिंट कराते हैं, और प्रिंट कराने के बाद फिर ये मैसेज हमको मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए मैं आ, जो फोल्डर है यहाँ पे मेरा एक ही फाइल है, इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर आपको आउटपुट फिर से दिखाता हूँ जिसमें पूरी की पूरी फाइल, सभी फाइल्स एक साथ प्रिंट हो जाएंगी। ठीक है, तो यहाँ पर मैं चलता हूँ वर्कशीट पर और इसको मैं क्लिक करता हूँ। ठीक है, ओके करता हूँ और यहाँ पर मैं आपको शो करता हूँ। ये देखिए सारी फाइल्स यहाँ पर प्रिंट हो गई है। जितने हमारे बिल डिटेल्स पर जितने रिकॉर्ड्स हैं, जितने बिल्स हैं, उन सभी के बिल्स हमको यहाँ पर टेक्स्ट फाइल्स में यहाँ पर प्रिंट होके मिल चुके हैं। तो मैं यहाँ पर एक एक करके आपको शो कराता हूँ। ये मेरा पहला बिल है, पहला टेक्स्ट फाइल है, ये दूसरा, ठीक है, लास्ट से मैं शो कराता हूँ आपको। ये लास्ट वाला मेरा टेक्स्ट फाइल है, ये देखिए ग्यारहवें नंबर का, और ये दसवें नंबर का, ये देखिए, ठीक है, ये नौवें नंबर का, ये देखिए। तो इस तरह से सभी बिल्स यहाँ पर टेक्स्ट फाइल में जा करके स्टोर हो चुके हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और इस, इस वीडियो में हमने क्या देखा है कि डेटा को हमारे एक्सेल फाइल से कैसे हम टेक्स्ट फाइल में ट्रांसफ़र करते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर यदि नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जो जो भी नया वीडियो मैं बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और चैनल पर जो नए वीडियो आ रहे हैं उनको ज़रूर देखिएगा। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं इसी तरह के एक नए वीडियो पर। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, thank you very much.